हेलो दोस्तों आज हम सीखेंगे ट्रिपल मेल बाजू की स्टिचिंग इसकी कटिंग का लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में डाला है वो वहां जाकर आप देख सकते हैं तो चलो वीडियो शुरू करते हैं सबसे पहले हमने बाजू की कटिंग कर लेनी है तो य येॉर में बाजू में कटल लगा लिया है और इसका आर्म होल हमने देखना है आर्म होल तक हमने इसको स्टिच करदेना है इसकी स्टिचिंग करदेंगे हम बहुत यासान तरीके से take-off दैना है जैसे सिंगल बन बाजू बन ती है वैसे ही रिपल बाजू भी बन पनती है त सब्सक्राइब कर Xbox डाऊद सब्सक्राइब चपित पयादि एक RAW जए फोड़ा सब दोता है क्योंकि इसमें इनको set करेंगे और इनको sly लगा देंगे यह हमने sly लगा दी है हमारी तीनों बेल अटैच हो गई है अब इनको नीचे से मोड़ना है तीनों बेल को हम नीचे से स्टिच कर देंगे बहुत बढ़िया देखने में लगती है यह बेल इसके फ्लेयर बहुत अच्छी आती है आप इसको घर में जुरूर प्राई करिएगा इसका लुक बहुत बढ़िया आता है और यह हमने तीनों बेल के नीचे हमने sly लगा ली है अब इसको हम ऐसे फॉल्ड करेंगे और जितनी हमारे बाजो की मोरी है उतनी ही इसकी मोरी रखके हम स्लाई लगाएंगे हमने देख लेनी है हमारे बाजो की मोरी कितनी है आप नाप सकते हैं ऐसे यहां पर आप स्लाई लगाएंगे निशान लगा के और जो नीचे बेल है उनको सेट कर लेना है आपने तीनो बेल स्लाई में दबनी चाहिए ऐसे सेट कर लो आप और स्लाई लगा दो जहाँ पर बेल है वहाँ पर दो बार मशीन धुमा करके पका कर लो और यह हमारे छिलाई लग चुकी है यह हमारी तीनो बैस अटेच हो चुकी है अब इसको हमने सीधा कर लेना है देखिए हमारी तीनो फ्रिल बनके बिल्कुल तयार है अब यह जो हमारी बाजू है इसको हमने उल्टा ही रखना है और बैल को हमने सीधा कर लेना है और इसको हमने बैल को नीचे की तरफ से हमने बाजू के अंदर डालना है और स्टिचिंग के साथ सलाई के साथ सलाई मिलाते हुए इसको हमने स्टिच कर देना है पहले आपका बड़ा सेट कर लीजिए ये दोनों ब्रापर आ रहे हैं और हमने इसकी स्टिचिंग कर देनी है कपडे को सेट करते जाना है और स्टिचिंग कर देनी है हमने बहुत ही असान तरीका है इसको बनाने का यह हमारी स्टिचिंग हो चुकी है अब इसको हमने सीधा कर लिया और ये देखिए हमारी थ्री बेल्स कितनी अच्छी बनके त्यार हुई है ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है थ्री बेल्स तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी प्लीज लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें थैंक्स फूर वाचिंग